एक दिन अकपर बीरबल की चतुराई से बहुत प्रसन्न हुए. उन्होंने बीरबल को सोगस समीन उपहार में देने का वायदा किया. बहुत दिन गुजर गए. परन्तुम अकपर ने अपना वायदा पूरा नहीं किया. बीरबल अकपर को समय समय पर उनके वायते को याद दिलाते रहे. अकपर बीरबल की बात अनसुनी कर देते और अपनी गर्दन दूसरी ओर मोड कर भूलने का बहाना करते. कई दिन पीत गए. एक शाम अकपर और बीरबल नगर फ्रमण करने के लिए निकले. उन्हीं फ्रमण करते समय मार्क में एक उउट नजर आया. अकपर ने बीरबल से पूछा. बीरबल बताओ के इस उट की गर्दन इतनी लचीली क्यों है? बीरबल ने चतुराई से उत्तर देते हुए कहा, महराज यहाँ उट पिछले जन में एक राजा था. एक दिन इसने प्रसन्न होकर अपने वजीर को सौग जमीन देने का वाइदा किया था. परन्तु राजा अपना वाइदा फूल गए. जब भी वजीर उसे वाइदे की यात लाता, तो वे अपनी गर्दन मूड लेते और बात अनसुनी कर देते. अकबर को बीरबल की बात पर विश्वास नहीं हुआ. उन्हों ने कहा, यह तो असंभव है. बीरबल ने कहा, महराज मेरा विश्वास कीजिए. यह सत्य है कि जब भी वजीर वाइदे की यात लाता, तो राजा अपनी गर्दन मूड लेते. इस पर घुस्से में आकर वजीर ने राजा को श्राब दिया कि अगले जन में तुम राजा से उट बनोगे और तुम्हारी गर्दन हमेशा लचीली रहेगी. अकपर ने बीरबल द्वारा उंट की लचीली गर्दन की कथा सुनी. उन्हीं बीरबल की चतुराई समझ में आ गई. अकपर को अपना वाइदा याद आ गया. लज्जत होकर उन्होंने बीरबल को सौगा जमीन उपहार में दे दी. बच्चों, हमें किसी से भी कोई वाइदा बहुत सोच समझ कर करना चाहिए. यदि हम किसी से कोई वाइदा कर ले, तो हमें उसको पूरा करना चाहिए. कहा भी गया है. रगुकुल रीती सदा चली आई, प्राण जाय पर वचन न जाई.